नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारे यूटूब चैनल अपरेंटीजिप इंडिया दम है आज हम बात करने वाले हैं जो ओए अपरेंटीज भरती आई है आई टे पास कंडिडिट के लिए उसके बारे में बात करेंगे उसमें क्या क्रेटेरिया रखा गया है उसमें लिमिट क्या है और जो हम स्टार्ट होगा संपूर जानकरी देंगे यूटूब चैनल करना हो तो यूटूब चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए वीडियो को लाइक और सेर्ट कर दीजिए फाइनली हम आगे हैं जो ओए अंजी सी के ऑफिसल वेव साइट है आप यहां प आप लोग जानते होंगे इसके बारे में जो यह कंपनी है जिसमें तेल को जमिन से निकाला जाता है यह सब प्रोसेस जो होता है वह पहाड़ों से निकाला जाता है और जंग जो समुद्री इलाकों से भी तेल निकाला जाता है वह सभी चीज़ें यह एंजी से ही करती है तो जो साउथ एसिया में सबसे नंबर वन कंपनी है यह जो सेंट्रल गवर्मेंट के अंतर काम करती है इसके बारे में आप लोग जानते भी होंगे मैं आपको यहां पर बताता हू दित्याइब यहां हेंटर करने निएक को जया है मिलेगी अंहें इसका भारे में पर देखें बेदिनखने को आप यहां पर देखेंगे तो अपको यह बताया गया आपर 30 432 आप इस पर किल्क करेंगे जैसे फौ आपको यहां पर दूसरा इक ढवन हो जारूब़ बात ठीक पर दिखार आप इसको देख भी सकते हैं कर आपको बता रहे हैं तो आपको नोटीजमेंट अप्रेंटिस अंडर एक्ट उनीश एक्सट और उनीश त्यात्तर के आधार पर आपकी अप्रेंटिस कराई जाएगी जो आपकी अप्रेंटिस अंस्ता है वह एंजी सी पेट्रो एडिसन लिम्टेड इसे ओपी यल बोलते हैं इसके बारे में बताए गया है यहाँ पर कि यह अप्रेंटिस होगी वह उनीश एक्सट के ताहत होगी अप्रेंटिस यह सब चीज़ें यहां पर बताएगी और यहां पर देखेंगे तो आपको स्टेपेंड के बारे में बताए गया है कि आपको स्टेपेंड मिलेगा कंपनी के तरफ से पीपीज मिलेगी और कंपनी आप आपको बैखाव्य आपको कंपनी के तरफ से टी ए नहीं दिया जाएगा आपको जो जो सेंस्ता है वह आपको आट या पचास उपिया से स्टेपीड देगी और आपको मतलब और नहीं आपको ट्रेस उड्री पर आपको प्रोड का जाएगा और यहां पर आपकी जो होगी यह जी सीवीटी से होना चाहिए यहां पर इन्होंने बताया है यहां पर देख सकते हैं और आपका जो होना चाहिए वह को उननीस भीस या 21 या 22 में पास-अउट होना चाहिए इससे पहले का नहीं होना चाहिए मतलब इसी के बाद का ही किवाल होना चाहिए तभी आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं यह पूरा डिटेल हैं इसका लिंक मैंने डिक्शन बाक्स में दिया है आप महांसे इस फाम को क्ल परसंट से कम नहीं होने चयाए रखिए च tätä ग९ह और आपका زwn जो यहां पर बदेखेंगे तो आप को इस लीए बारे में भी बतांगें आन इसको यहां पर देख सकते हैं और इहां पर इन्हों ने बता है है आपके पास कम से कम अगर एक साल का experience है तब भी आप फाम नहीं भर सकते हैं आप trade apprentice के लिए यहां पर बताए गया है और आपकी जो age होनी चाहिए वो 18 होनी चाहिए 18 से कम नहीं होनी चाहिए और यहां पर बताए गया है और यहां पर बताए गया है और यहां पर बताए गया है आपका date of worth जो होना चाहिए वो 142000 एक से 142000 एक चाहिए तक के अंदर होना चाहिए तब ही आप भाम भर सकते हैं यह आपका 18 से कम नहीं होना चाहिए और 21 से जादा नहीं होना चाहिए यहां पर बताए गया है 142022 के date के अंसार यहीं आपका cut-up date है आप यहां पर वही इन्होंने बताए कि आपको जो B, P, T और MBA होते हैं वह यहां पर बताए कि उनको higher education का वही छूड़ नहीं दिया जाएगा आपको disability candidate जो है वह आपको यहां पर वही फाम भरे नहीं तो उनका फाम reject कर दिया जाए यहां पर इन्होंने पताया है जो एक से अधिक आपको फाम अगर भरते हो दो ट्रेट के लिए त आपको फाम भरना है यहां पर पूरी चीज़े मेंसन की गए हैं और आपका selection process बताए कि आपका जो selection होगा वो return test होगा personal interview होगा उसके आधारफा आपकी merit बनाए जाएगी यह सभी चीज़े यहां पर बताए गया है और आपको यहां पर बताए कि 20% सीटे जो गुजरात के जहां पर plant इस्तिते हैं उनके लिए result की गई आप यहां पर बास सकते हैं पूरी detail यहां पर medical के बारे में बताए आप अपने हिसाफसे इसको देख देजेगा यहां पर आपकी जो document requirement आएट जॉइनिंग के समय पर आपकी जो document देनी है वो आपको दस भी की pass marks देनी है यहां पर यहां पर मुंसिपाल कारप्रेसंगा चाहिए यहां पर बताएगा जो आपको देना है और आपको करेंगे और यहाँ पर आपको किरेंगेंगे और यहाँ पर आपका आप pro नंबर करके देना है और यहां पर बदाये कि आप we वो फिटर होना चाहिए आपका फिटर या आप केमिक्यल प्लांट में हो या इलेक्ट्रिक में हो या तो आपका इस्टुमेंट में होना चाहिए में होना चाहिए या लाइब्रेरी में होना चाहिए या मसीन में होना चाहिए इस ट्रेट में अगर आपका है तभी आप जो है आप फाम अप्लाई कर सकते इसके लिए फीटर के लिए फीटर ट्रेड होना चाहिए आपका ट्रेड साटिफिकर्ट और केमिक्यल प्लांट के लिए आपका अटेंडेंट ऑपरेटर केमिक्यल प्लांट होना चाहिए जिसे बोलते हैं ए ओ सीपी ट्रेड में आपका तब हम हम अपलाई कर सकते हैं और जब आपका यहां पर बताए गया कि जो आपको लाइबरेरी के लिए बताए गया लाइबरेरी आसेस्टेंट केमिकल प्लांट मतलब यह ले सीपी ट्रेड में आपका आईटिया होना चाहिए तभी आप फार्म अप्लाई कर सकते हैं और यहां पर ट्रेड वाइट इस सब ट्रेड़ बताया गया कि आपका फांड यहां पर 30-40-22 तक राती तक आप अवेधन कर सकते हो यहां पर यह लोकेशन बताया गया कि आपको 20% सीटे जो जहां पर प्लांट है वहां के विलेज यह सब विलेज का नाम दिया गया उनके लिए यहां पर सीटे रिजर्व किये गई है अगर और आपको अप्लाई करना है उसके लिए आपको यहां पर अप्लाई पर लांट कि लिए एकुमेंट के लिए आपको अप्लाई करना है और जो आपको आगर जो मसलिष्ट के लिए इस पर किल्क करके अपलाई करें आपको आप प्राई करके आपको डिखाता हो तो आप आपको क्वीटर पर किलिक करने के लिएक आप यहां पर click कर देना है जैसे apply वाले option पर click करेंगे तो आपका farm इस वाले site पर आजाएगा आप यहाँ पर पहले तो जो नए candidate है उनको यहाँ पर register वाले option पर click करके register करना होगा फिर उसके बाद आपको user ID password मिल जाएगा तो आप इस पर click user ID password डालकर login करना है तो जैसे आप इस वाले जो आफसन है register वाले इस पर click करके register करेंगे तो आपको इस पर मैं आपको click करके देखता हूं अगर आप password बूल गहां तो password यहाँ पर click करके forward भी कर सकते हैं यहाँ पर option दिया गया है तो आप click क्लिक है register पर click करेंगे तो आपको ऐसा option देखनों क्यों मिलेगा आप यहाँ पर आएंगे तो आपको अपना select करना होगा आप mister यह आपको इस पर select करके आपना नाम यह सब पूरा detail भरके आपको अब करना होगा आपको आसा है समझवा गया फिर पी अगर कोई पारी होता comment box में comment में में send कीजिएगा आपके reply देखेंगे आपको यह notice यहाँ पर इस question box में मैंने link दिया है notice के लिए भी दिया है और advertisement के फार्म कैसे बनना है उसका भी link दिया है आप से क्लिक करके फार्म भर सकते हैं और और टेलिग्राम का लिंक भी दिया है अगर आप टेलिग्राम से जुड़ाएंगा तो आपको नोटिस पहले मिल जाएगी आपको कोई भी इस पर आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे धन्यवाद